हलो दोस्तों आसा करते हैं आप लोग बहुत अच्छा हूंगे जो लोग बीड में एडमीशन लिये हैं यानि जो लोग बीड फॉस समेस्टर में अभी हैं उनको कौन-कौन से बुक परचेश करनी है बीर बहादू सिंग पुरवांचन इनवरसिटी वाले ठीक है और हाँ यह बताया हूं कि आपकी कितने पेपर होते हैं कितने प्रेटकल होते हैं और उसके बाद अपका स्लेबस क्या है और नहीं वीडियो देखे हो तो वींए बहादू सिंग पुरवांचन इनवर्शिटी जितने भी छातन है जाकि वह वीडियो देख लो मेरे भाई ठीक है आपका पेपर वन है बाले आवस्ता एवंग उसका विकास ठीक है चलो आपको बुक कौन से ले नहीं इसका स्क्रीन सॉट भी ले सकते हो या भी आप लोग टेलिग्राम चैनल जॉइन करके वहां से इसका PDF भी पा सकते हो बुक का ठीक है मेरे भाई तो बुक जाके कहीं से भी पर्चिस कर लोगे बुक दिखा के वरना आप लोग चाहो तो इसे किसी भी आफ्लाइन या फिर किसी भी सौप पे जाके बुक आप लोग पर्चिस कर सकते हो इस बुक को लिखें रीता चौहान और पूनम मदामने बाले अवस्ता है उसका विकास में आपको पढ़ना क्या है मेरे भाई ठीक है उसके बाद पेपर सेकेंड आपका है कभी मैं इसको अच्छे से समझाऊँगा पर सेकेंड आपका है सम्समाईग भारत और सिचाटी का सेकेंड पेपर आपका है इंप्यार इसको मैंने अच्छे से पढ़ाथा जब मैं बीड़ कर रहा था देखो पेपर फर्ष्ट और पेपर थर्ड काफी important book यह है क्यों है क्योंकि अगर इन दोनों book को आप लोग अच्छे से तयार कर लिए तो आपको बहिए चाहे आप सीटेट की तयारी करो चाहे यूपीटेट की आगे चल के तयारी करो उसके बाद सूपर टेट की तयारी तो 100% करना ही करना है यह दोनों qualify कर लोगे तो तो आपका 99% कवर हो जाएगा CDP अगर यह दोनों book आप लोग पढ़ लिए तो paper first और paper third ठीक है paper first आपका क्या है आप लोग देखी चुके हो तो बाल्यावस्ता उसका विकास और paper third आपका जो है आधिगम करता है यह होगा paper third इसको देखो ले जीता चौहान और यहसस माथुर जी लिखें इसको भी आप लोग पर्चेस कर लेना यह मैं वह रिक्वेस्ट आप से कर रहा हूं ठीक है चलो और उसके बाद paper fourth आपका कौन सा है assessment for learning ठीक है अधिगम के लिए आकलन बच्चे क्या सीखत है उसका जो आकलन हम लोग करते हैं मुल्यांकन करते हैं अंतर होता है मैं कभी इसको अच्छे समझाओंगा थोड़ा सा time का इस यार ने तो मैं इसको ऐसा समझाता आप कभी नहीं भूलते ठीक है मैं कभी इसको एक एक वीडियो में आपको बनाता रहोंगा एक्जाम से पह कास को आप लोग 100% çE div करने उसके बाद आपका समसमाय भारत और सिचा क्वे शचाम समाइक भारत और सिचा में क्या पढ़ना था जिसे बहुतने सब अधिम क्या करता का मनों बिग्यान अधिदक और सीच्छ्र कर लेकिक तो बच् преп ai सब चीज़ों को यहां पे आप लोग आंकलन करते हैं, बच्चे क्या सीखें, मालों किसी बच्चों का आप एक महिना पढ़ाया हो, तो आप लोग ये उसका आंकलन करते हो, कि बच्चे ने क्या सीखा, तो वही हो था मेरे भाई आंकलन करना, ठीक है, चलो, ये रहे चारो बुक मैं आप बता दिया, इसको जाके प पर्षेज करने में कोई पराब्लम हो रही है तो आप मुझे इंस्टागराम पर मेंसज करों कि सर्वुक परफिच करने में पराब्लम हो रही है तो मैं प्रोवाइद करने का कां muchos ठीक और हाँ नए हो तो फ़के चैनल जूड़ जाओ सब्सक्राइब चैनल आपको बेस से बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करेगा ठीक है तो सब्सक्राइब करके जूड़ जाओ और हाँ पीडिया पाने के लिए आप लर्निंग विथाकास को अगर टेलिग्राम यूज़ करते हो तो उसको जो है चैनल पे जूड़ जाओ लर्निंग विथाकास क टेलिग्राम चैनल पर ठीक है मेरे भाई यह रहां कंप्लीट डिसकसन और हां देखो जानकारी आपको सटीक मिलेगी थोड़ा सा वीडियो की कौन्टिटी क्वाल्टिटी और वाइस वाइस में थोड़ा प्राब्लम हो सकती लेकिन आपको बहुत बहुत धन्यवाद यह तो अच्छे से पढ़ो चलो बहुत बहुत धन्यवाद